मेरे YouTube चैनल basic information में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि sbi बैंक के yono app से आप atm card को अप्लाई कैसे करेंगे, इसका मैं कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने योनो sbi ऐप को ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर टच करके आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। मैं यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर टच कर देता हूँ। यहाँ पर आप इस ऐप में लॉगिन होने के लिए यहाँ पर आप अपना एम पिन कोड डाल देंगे। मैं यहाँ पर अपना एम पिन कोड डाल देता हूँ। एम पिन को डालने के बाद आप इस ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब आप atm card को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको Service Request का ऑप्शन शो होगा। नीचे में अगर आपको ये ऑप्शन शो नहीं होगा तो यहाँ से आप ऊपर आएंगे। यहाँ पर आप लेफ्ट साइड ऊपर में थ्री लाइंस पर टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में Service Request का ऑप्शन शो होगा, आप इस पर टच कर देंगे। मैं यहाँ पर टच कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको कई सारा ऑप्शन शो होगा। यहाँ पर आप atm card अप्लाई करने के लिए एटीएम डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। मैं यहाँ पर टच कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप अपना प्रोफाइल पासवर्ड को डाल देंगे। आपने जो भी प्रोफाइल पासवर्ड रखा था उसे यहाँ पर आप डाल देंगे। मैं यहाँ पर अपना प्रोफाइल पासवर्ड को डाल देता हूँ। प्रोफाइल पासवर्ड को डालने के बाद यहाँ पर आप सबमिट पर टच कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको चार ऑप्शन शो होगा। यहाँ पर आप atm card को अप्लाई करने के लिए Request New रिप्लेसमेंट वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। मैं यहाँ पर टच कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपके अकाउंट के कुछ डिटेल्स यहाँ पर आपको शो होगा, जैसे आपका बैंक बैलेंस। इसके बाद यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर का लास्ट फोर डिजिट नंबर यहाँ पर आपको शो होगा। Select the type of card पर टच करके आप कौन सा atm card लेना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर टच कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको atm card के कुछ टाइप आपको यहाँ पर आपको शो होगा, जैसे Visa contactless card, RuPay global card, Visa global card, master pay pass I N T L contactless card, master global I O C L contactless card. आप यहाँ पर कौन सा atm card लेना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर रुपे ग्लोबल कार्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप नेम ऑन कार्ड पर आएंगे। आप अपने atm card पर कौन सा नाम प्रिंट कराना चाहते हैं वो यहाँ पर आप डाल देंगे। मैं यहाँ पर अपना नाम को डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप सिलेक्ट एड्रेस फॉर डिस्पैच पर आएंगे। यहाँ पर आपको परमानेंट पर आपका पूरा एड्रेस यहाँ पर आपको शो होगा। अगर आपको इस एड्रेस पर अपना atm card को मंगवाना है तो यहाँ पर आप परमानेंट वाले ऑप्शन पर टच कर देंगे। अगर आपको दूसरे एड्रेस पर अपना atm card को मंगवाना है तो यहाँ पर आप कोरेस्पॉन्डेंस वाले ऑप्शन पर टच करके आप अपना न्यू एड्रेस को डाल देंगे। मैं यहाँ पर परमानेंट वाले एड्रेस पर अपना atm card को मंगवाऊंगा तो इसे मैं टच कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप सबसे नीचे वाले बॉक्स टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टच कर देंगे। इस तरह से भरने के बाद यहाँ पर आप नेक्स्ट पर टच कर देंगे। इसके बाद आपके अकाउंट में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक OTP सेंड किया जाएगा, जिसे यहाँ पर आप डाल देंगे। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। OTP डालने के बाद यहाँ पर आप सबमिट पर टच कर देंगे। मैं यहाँ पर सबमिट पर टच कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आप स्क्रीन में देख सकते हैं एटीएम अप्लाई रिक्वेस्ट का नोटिफिकेशन स्क्रीन में इस तरह से शो होगा। इस नोटिफिकेशन में आपको रेफरेंस नंबर भी यहाँ पर आपको शो होगा। इस तरह से एटीएम अप्लाई रिक्वेस्ट का नोटिफिकेशन आपके नंबर पर भी आ जाएगा। सो आप इस तरह से एटीएम कार्ड को sbi yono application की मदद से अप्लाई करके मंगवा सकते हैं। मेरा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। मेरा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कर दें और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो और बेसिक नॉलेज आपको आगे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।